Assalamualaikum everyone Well, आज हम उस टॉपिक पे बात करने वाले हैं जो बहुत कॉमन है हम सब जानते हैं बड़ कभी कभी हम भूल जाते हैं और वो है शुक्र शुक्र करना बहुत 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 जरूरी है जिस एक्जामपल जब दुनिया में दुनिया में जब कोई दुनियावी चीज हमारे लिए कर देता है हम कितना शुक्र करते हैं उसका सामने तो thank you thank you उनका हाथ लेकर भी चुमलेते गले लग जाते हैं खुशी से पागल हो जाते कुदी मारने लगते हैं चार लोगों को you do do this फलाना फलाना उसके बाद हम और शुकर जाहिर करने के लिए you know flowers भीजते हैं लोगों को sweets भीजते हैं gifts भीजते हैं हदिया भीजना वैसे भी बहुत अच्छी चीज़े हमें एक दुसरे के you know relation में महभब रखने के लिए हदिया भीजना बहुत जरूरी है irrespective but you know जब शुकर कोई चीज के लिए होती है कोई हमारा काम हो जाता है तो हम कैसे शुकर करते हैं बस उसी तरह हमें लोगों का भी शुकर हर चीज पे करना चाहिए कभी किसी को granted नहीं लेना चाहिए यह नहीं सुचना चाहां ठीक हो गया तो क्या हमें हर इंसान का शुकर करना चाहिए चाहे हम पैसे देके भी क्यों ना काम करा है बट शुकर करना बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि वो आपके दिल को नरम रखता है वो आपको soft रखता है और वो आपको एक respectful इंसान बनाता है आपके दिल में महबत रखता है और बिल्कुल उसी तरह बलके उससे ज्यादा हमें अल्ला का शुकर करना चाहिए कि उन्होंने हमें इतना कुछ नवाजा है चाहे वो हमारे अच्छी family हो घर हो, कपड़े हो, काम हो और बहुत सारी चीज़े हम जिन्दा है, हम अल्हम्दुल्ला हमारे दो हाथ, दो पैर है और इंसान जो भी situation में कोई चीज उपर नीचे भी आपकी लाइफ में आपको अल्ला का शुकर करना चाहिए बीकिस यूनो, यह बहुत ज्यादा ज़रूरी है और जैसे इनसान शुकर पसंद करता है बेशक अल्ह भी पसंद करता है और आल्ला ने इनसान में यह शुकर वाली चीज़ क्यों डाली है क्योंकि अल्ला चाहता है कि इनसान हमेशा नर्म रहे और इनसान के बीच में महबत रहे इसलिए शुकर करो कि शुकर भी एक अच्छे अखलाकों में से एक अखलाक है जो अल्ला बहुत पसंद करता है तो आप बस नमास पड़े, अल्ला से शुकर करे हर चीज का जो उसने आपको नवाजा है अच्छे दोस्त, अच्छा घर, हर चीज अच्छी है जो अल्ला ने दिया है हमें हर चीज का हर हाल में अल्ला से शुकर करे और अपने अखलाक अपने दोस्तों से अच्छा रखे और जो आपके लिए जो भी करे चाहे एक वाच्मन भी अगर आपके लिए डोर कर देता एक मुस्कुरा के उसे थैंक्यू बोल दीजिए और वो इतना खुश हो जाएगा कि बस तो हमें एक अच्छा इंसान बनना है हमें ये शुकर का अखलाख हमारे अंदर डालना है और लोगों के खूब मदद आना है